नमस्कार, drishti I A S के in news programme में आपका स्वागत है। आज के in news का टॉपिक है सौ शीर्ष पर्यावरणीय जोखिम शहरों में भारत के तैंतालीस शहर। आज का यह topic G S paper third के पर्यावरण खंड से जुड़ा है। तो चलिए देख लेते हैं डायमेंशंस जिन पे हम आज की चर्चा करेंगे। सबसे पहले जानेंगे कि खबर क्या है, एनवायरमेंटल रिस्क आउटलुक दो हज़ार इक्कीस के बारे में जानेंगे, उसके प्रभाव जानेंगे, भारत द्वारा किए गए उपायों के बारे में जानेंगे, पेरिस समझौते के बारे में जानेंगे, U N E P यानी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के बारे में जान लेंगे और उसके बाद आगे की राह और अंत में रहेगा आपके लिए प्रश्न। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि खबर क्या है। दरअसल शोध फर्म वेरिस्क मैपल क्राफ्ट द्वारा वैश्विक पर्यावरणीय आंकड़ों से जुड़ी एक रिपोर्ट जारी की गई है। मैपल क्राफ्ट द्वारा एनवायरमेंटल रिस्क आउटलुक दो हज़ार इक्कीस नाम से जारी इस रिपोर्ट में विश्व के बड़े शहरों को पर्यावरणीय जोखिम के आधार पर रैंकिंग दी गई है। रिपोर्ट के अनुसार एशियाई शहरों में वायु प्रदूषण और प्राकृतिक आपदाओं सहित पर्यावरणीय मुद्दे सबसे बड़ा खतरा है। दुनिया के शीर्ष सौ सबसे जोखिम वाले शहरों में से निन्यानवे एशिया में हैं। बता दें कि वेरिस्क मैपल क्राफ्ट एक प्रमुख शोध फर्म है जो वैश्विक जोखिम विश्लेषण आदि संबंधी आंकड़े जारी करती है। अब जान लेते हैं एनवायरमेंटल रिस्क आउटलुक दो हज़ार इक्कीस रिपोर्ट के बारे में। इस वैश्विक सूचकांक के अनुसार विश्व के सौ सर्वाधिक पर्यावरणीय जोखिम वाले शहरों में से तैंतालीस भारत में हैं। विश्व की तेजी से बढ़ती जनसंख्या से शहरों में जल उपलब्धता एवं वायु गुणवत्ता में कमी तथा प्राकृतिक आपदाएं पर्यावरणीय जोखिम का एक बड़ा कारण मानी जा रही हैं, जिससे जलवायु परिवर्तन या वैश्विक तापमान में बढ़ोतरी हो रही है। वैश्विक रूप से विश्व के चार सौ चौदह शहरों के एक सौ चार बिलियन से भी ज्यादा लोग प्रदूषण, पानी की कमी, अत्यधिक गर्मी, प्राकृतिक आपदाओं और जलवायु परिवर्तन के भौतिक प्रभावों से उच्च जोखिमों का सामना कर रहे हैं। यह रिपोर्ट विश्व के करीब छह सौ बड़े शहरों में पर्यावरणीय जोखिम को बताती है, जिसमें एशियाई देश अग्रणी हैं। इसके मुताबिक जी ट्वेंटी देशों की वैश्विक उत्सर्जन में अस्सी प्रतिशत की भागीदारी है। मैपल क्राफ्ट द्वारा यह विश्लेषण नौ जोखिम सूचकांकों के आधार पर किया गया है। जान लेते हैं इस रिपोर्ट में एशिया के संदर्भ में क्या क्या बताया गया है। Cities at the rate risk series की इस पहली कड़ी के तहत दुनिया के पाँच सौ छिहत्तर सबसे बड़े शहरी केंद्रों को पर्यावरण और जलवायु संबंधी खतरों की एक सीमा के अनुसार रैंक किया गया है।
इसमें विश्व के सौ सर्वाधिक जोखिम वाले शहरों में से निन्यानवे एशिया में बताए गए हैं, जबकि एक लीमा है। पेरू की राजधानी लीमा इन सौ शीर्ष शहरों में शामिल एकमात्र गैर एशियाई शहर है। इन निन्यानवे एशियाई शहरों में से तैंतालीस भारत जबकि सैंतीस चीन में है। गौरतलब है कि चीन और भारत विश्व के सबसे बड़े उत्सर्जक देशों में क्रमशः पहले और तीसरे स्थान पर हैं। इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता विश्लेषण किए गए सभी नौ कारकों के आधार पर संयुक्त जोखिम की सूची में सबसे ऊपर है। एक मिलियन से अधिक आबादी वाले दुनिया के बीस सबसे जोखिम भरे शहरों में से तेरह भारत में है। इसमें देश की राजधानी दिल्ली को वैश्विक स्तर पर दूसरे सबसे अधिक जोखिम वाले शहर का दर्जा दिया गया है, जबकि चेन्नई तीसरे, आगरा छठे और कानपुर दसवें स्थान पर है। अन्य शहरों में जयपुर बाईसवें, लखनऊ चौबीसवें, बेंगलुरु पच्चीसवें और मुंबई सत्ताईसवें स्थान पर है। इसमें प्रदूषण को देश की विशाल शहरी आबादी के स्वास्थ्य के लिए मुख्य खतरा बताया गया है। इसके एयर क्वालिटी इंडेक्स के अनुसार बीस में से उन्नीस भारतीय शहर जोखिम भरे हैं। इनमें भारत के पड़ोसी देश पाकिस्तान के दो सर्वाधिक आबादी वाले शहर कराची और लाहौर क्रमशः बारहवें और पंद्रहवें स्थान पर है। चीन के गुआंगझोउ और डोंगगुआन शहर प्राकृतिक आपदाओं का सामना करने वाले शहरों की सूची में शीर्ष पर है, जबकि जापान के ओसाका और टोक्यो भूकंप और तूफानों के मामले में सुभेद्य हैं। एशिया के अतिरिक्त मध्य पूर्व और उत्तरी अफ्रीका यानी एम ई एन ए में उच्च जोखिम रूप में वर्गीकृत शहरों का अनुपात सर्वाधिक है। क्लाइमेट चेंज वल्नरेबिलिटी इंडेक्स के तहत अफ्रीका में दो सर्वाधिक आबादी वाले शहर लागोस और किंशासा अत्यधिक जोखिम पर हैं। इस श्रेणी में जकार्ता के अलावा कई अन्य शहर जैसे कराकस, कराची और मनीला के साथ साथ यमन का सना शहर भी शामिल है। रैंकिंग में यूरोप महादेश को सबसे कम जोखिम वाले क्षेत्रों में रखा गया है। सूचकांक के अनुसार बीस सबसे कम जोखिम वाले शहरों में से चौदह यूरोप में हैं, जिनमें साइबेरिया का क्रास्नोयार्स्क पाँच सौ छिहत्तरवें, ओस्लो पाँच सौ पिचहत्तरवें, वैंकूवर पाँच सौ चौहत्तरवें, ग्लासगो पाँच सौ तिहत्तरवें, ओटावा पाँच सौ इकहत्तरवें, हेलसिंकी पाँच सौ उनहत्तरवें और कोपनहेगन पाँच सौ तिरसठवें स्थान पर है। मध्य पूर्व और उत्तरी अफ्रीका में कैरो, जबकि एशिया में मंगोलिया का उलन बाटोर और जापान का शिजुका शामिल है। अब जान लेते हैं इसके प्रभाव के बारे में। रिपोर्ट में इस बात पर बल दिया गया है कि कई शहरों के लिए एक महत्वपूर्ण खतरा यह है कि जलवायु परिवर्तन से मौसम संबंधी जोखिम तेजी से बढ़ रहा है। उच्च तापमान और चरम घटनाओं की बढ़ती गंभीरता और आवृत्ति दुनिया भर के कई शहरों में रहने की गुणवत्ता और आर्थिक विकास की संभावनाओं को परिवर्तित कर देगी। वायु प्रदूषण के कारण दो हज़ार उन्नीस में भारतीय अर्थव्यवस्था को करीब छत्तीस बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ। साथ ही जल प्रदूषण से हर साल देश में करीब चार लाख लोगों की मृत्यु हो जाती है।
यह आउटलुक इस बात का पता लगाता है कि पर्यावरणीय मुद्दों से जुड़े मुख्य कारक किस प्रकार से प्रभाव डालते हैं और उससे निपटने के लिए संबंधित सरकारें सभी हितधारकों को ध्यान में रखते हुए क्या और किस प्रकार के उपाय करती हैं। हाल ही में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के शोधकर्ताओं द्वारा किए गए एक अध्ययन के मुताबिक पश्चिमी अंटार्कटिक में बर्फ की चादर के निरंतर पिघलने का तथ्य उजागर हुआ, जिसमें बताया गया कि इसके कारण इस सदी के अंत तक वैश्विक समुद्र स्तर बीस प्रतिशत तक बढ़ सकता है, जो कि एक गंभीर समस्या है। अब जान लेते हैं भारत द्वारा किए गए उपायों के बारे में। भारत सरकार द्वारा पर्यावरण प्रभाव आकलन यानी ई आई ए ड्राफ्ट अधिसूचना दो हज़ार बीस भी जारी की गई है। इसके अलावा पर्यावरणीय मुद्दों के सुचारू नियमन के लिए सिफारिशें देने के लिए दो हज़ार चौदह में पूर्व कैबिनेट सचिव टी एस आर सुब्रमण्यम की अध्यक्षता में गठित एक उच्च स्तरीय समिति द्वारा एक नए अम्ब्रेला कानून पर्यावरणीय कानून प्रबंधन अधिनियम यानी एल्मा की सिफारिश भी की गई, जिससे मौजूदा कानूनों को लक्ष्यों को पूरा करने हेतु वर्तमान आवश्यकताओं के अनुरूप लाया जा सके। पेरिस समझौते के तहत भारत के राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान निम्नलिखित हैं। एक स्वस्थ और स्थायी जीवन शैली को आगे बढ़ाना, जलवायु अनुकूल स्वच्छ आर्थिक विकास, दो हज़ार तीस तक अपने सकल घरेलू उत्पाद की उत्सर्जन तीव्रता को दो हज़ार पाँच के तैंतीस प्रतिशत से पैंतीस प्रतिशत तक कम करना, दो हज़ार तीस तक गैर जीवाश्म ईंधन आधारित ऊर्जा संसाधनों से लगभग चालीस प्रतिशत संचयी बिजली स्थापित करने की क्षमता हासिल करना, दो हज़ार तीस तक अतिरिक्त वन और वृक्ष आवरण द्वारा दो दशमलव पाँच से तीन billion ton C O two अतिरिक्त कार्बन सिंक बनाना आदि। इसके अतिरिक्त भारत ने पेरिस समझौते के क्रियान्वयन के मद्देनजर हाल ही में एक शीर्ष समिति की स्थापना की है, जो देश में कार्बन मार्केट के रेगुलेशन हेतु भी नेशनल अथॉरिटी के रूप में कार्य करेगी। भारत देश की इंस्टॉल्ड पावर कैपेसिटी में दो हज़ार तीस तक गैर जीवाश्म स्रोतों का चालीस प्रतिशत हिस्सा लाने हेतु प्रयासरत है। जान लेते हैं पेरिस समझौता दो हज़ार पंद्रह के बारे में। जलवायु परिवर्तन के प्रभाव को कम करने एवं इससे बचाव हेतु वर्ष दो हज़ार पंद्रह में पेरिस जलवायु समझौता अपनाया गया। यह जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरणीय समझौता है, जिसे कॉन्फ्रेंस ऑफ the parties यानी कॉप इक्कीस में अपनाया गया था। इसका उद्देश्य तापमान को पूर्व औद्योगिक स्तर में दो डिग्री सेल्सियस तक सीमित रखना एवं इससे और आगे एक दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस तक सीमित रखने का प्रयास करना है। समझौते के तहत प्रत्येक देश से दो हज़ार बीस के बाद के जलवायु कार्यों को रेखांकित और संप्रेषित करने का राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान यानी एन डी सी का अनुरोध किया गया है।
अब जान लेते हैं U N E P यानी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के बारे में। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी U N E P एक प्रमुख वैश्विक पर्यावरण प्राधिकरण है। इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में की गई थी। इसका प्राथमिक कार्य वैश्विक पर्यावरण एजेंडा को निर्धारित करना, संयुक्त राष्ट्र प्रणाली के भीतर सतत विकास को बढ़ावा देना और वैश्विक पर्यावरण संरक्षण के लिए एक आधिकारिक अधिवक्ता के रूप में कार्य करना है। गौरतलब है कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा यानी U N E A संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का प्रशासनिक निकाय है, जो पर्यावरण के संदर्भ में निर्णय लेने वाली विश्व की सर्वोच्च संस्था है। बता दें कि विश्व पर्यावरण दिवस प्रतिवर्ष पाँच जून को मनाया जाता है और वर्ष दो हज़ार इक्कीस का यह दिवस पाकिस्तान U N E P के साथ मिलकर होस्ट करेगा। विश्व पर्यावरण दिवस यानी वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे दो हज़ार इक्कीस की थीम पारिस्थितिकी तंत्र की बहाली यानी ecosystem restoration रखी गई है। जान लेते हैं ऐसे में आगे की राह क्या हो। वर्तमान समय में हमारा ग्रह विभिन्न पर्यावरणीय चुनौतियों से जूझ रहा है, जिनसे निपटने के लिए अंतर्राष्ट्रीय एवं राष्ट्रीय स्तर पर विभिन्न प्रयास किए जा रहे हैं, लेकिन मौजूदा प्रयास इन चुनौतियों को दूर करने में नाकाफी साबित हो रहे हैं। इसे देखते हुए जरूरत है कि सभी देश मिलकर आर्थिक विकास को ही एकमात्र उद्देश्य बनाने के स्थान पर विकास की धारणीयता पर भी विचार करें। किसी देश में व्यवसाय, निवेश आदि को अधिक लचीला बनाने के लिए पर्यावरण जोखिमों पर केंद्रीय विचार की आवश्यकता है। साथ ही विभिन्न देशों के मध्य बेहतर आपसी तालमेल तथा समन्वय बनाने के लिए पर्यावरण से संबंधित निकायों को एक मंच पर लाना होगा। हमें यह समझना होगा कि हमारे पास केवल एक ही ग्रह है, पृथ्वी, जिसे हमें बेहतर बनाने के प्रयास करने ही होंगे, जिसे न सिर्फ स्वयं के रहने के लिए स्वस्थ वातावरण तैयार किया जा सके, बल्कि आने वाली पीढ़ियों के लिए भी एक सुरक्षित ग्रह को कायम रखा जा सके। आइए अब नोट कर लेते हैं आज का सवाल। हाल ही में एनवायरमेंटल रिस्क आउटलुक दो हज़ार इक्कीस नामक एक रिपोर्ट जारी की गई है। इस रिपोर्ट के आधार पर भारत सहित दुनिया भर में पर्यावरणीय जोखिम की स्थिति का आकलन कीजिए। तो ये था हमारा आज का सेशन। अगले सेशन में किसी नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहिए एंड स्टे मोटिवेटेड। और आप सभी को टीम दृष्टि की ओर से ईद के त्योहार की हार्दिक शुभकामनाएं।